Hi guys, welcome back to my channel LogicOps Lab Hindi. तो स्वागत है आप सबका एक नए वीडियो में जिसमें हम jenkins के बारे में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आज हम तीन टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। पहला Introduction, दूसरा History और तीसरा features. So let's get started. तो सबसे पहले अगर हम Introduction के बारे में बात करें तो jenkins क्या है? तो jenkins एक फ्री और एक ओपन सोर्स automation सर्वर है। यहाँ पर ओपन सोर्स का मतलब क्या है? ओपन सोर्स का मतलब है कि ये एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर पैराडाइम को फॉलो करता है। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का मतलब ये होता है कि जो कोड है वो डिज़ाइन किया गया है इस तरीके से कि वो पब्लिकली एक्सेसिबल हो, और पब्लिकली एक्सेसिबल से मतलब कि उसे कोई भी देख सके, मॉडिफाई कर सके या डिस्ट्रीब्यूट कर सके। So in definition we can say कि jenkins एक फ्री और एक ओपन सोर्स automation सर्वर है जो ऑटोमेट करने में हेल्प करता है हमारी। तो जो भी हमारा सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल का पार्ट होता है, जैसे कि बिल्डिंग, टेस्टिंग, डिप्लॉइंग या फिर कंटिन्यूस इंटीग्रेशन और कंटिन्यूस डिलीवरी, उसको फैसिलिटेट करने के काम आता है। ये one of the famous tools है जो भी हम सी आई और सी डी के लिए यूज़ करते हैं। दूसरी तरह से हम इसे ऐसे समझ सकते हैं कि it is a server based system that runs in a servlet container such as Apache Tomcat. तो जो लोग जावा बैकग्राउंड से आते हैं उन्हें पता होगा एक सर्वलेट क्या होता है और अपाचे टॉमकैट क्या होता है। तो it supports version control tools including AccuRev, CVS, Subversion etcetera. तो ये सब टूल्स जो हैं वो कोड रखने के काम आते हैं आपके, जो, जिसको हम एससीएम भी कहते हैं। एससीएम का मतलब सोर्स कोड मैनेजमेंट। ये उनसे इंटीग्रेट हो सकता है और आपको रिजल्ट्स दे सकता है। It can execute Apache Ant, Apache Maven and SBT based project as well as arbitrary shell script and Windows batch command. तो इसमें ये, ये कहना चाह रहा है कि Jenkins अगर आपकी इनमें से कोई सी भी एक टेक्नोलॉजी में या इन सबको मिलाकर भी कोई टेक्नोलॉजी में आपका प्रोजेक्ट बना हुआ है तो बहुत ईजीली ये आपके साथ इंटीग्रेट हो जाता है। तो अगर आपको बैच कमांड एग्जीक्यूट कराने है तो आप वो भी लिख सकते हैं, शेल स्क्रिप्ट करानी है तो आप वो भी लिख सकते हैं। तो let's move on to history part. क्या आप पहचान पा रहे हैं कि ये क्या है, ये क्या है और ये कौन है? अगर नहीं तो चलिए समझते हैं। Jenkins का ओरिजिनल नाम Hudson हुआ करता था 2004 में। इसे जावा में लिखा गया है और इसे बनाने वाले हैं कोहसुके कावागुची, और ये उन्हीं की तस्वीर है। तो सबसे पहला जो लोगो था वो कुछ ऐसा दिखता था। तो क्या हुआ बाद में कि during November after the acquisition of Sun Microsystem by Oracle, an issue arose in the Hudson community with respect to the infrastructure used.
इस बात का मतलब ये है कि 2010 में जब ओरेकल ने सन माइक्रोसिस्टम्स को एक्वायर कर लिया था तो Hudson कम्युनिटी में कुछ इश्यूज आ गए थे, कुछ मतभेद आ गए थे, जिसकी वजह से उन्हें लगता था कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर यूज़ किया जा रहा है वो सही नहीं है। तो बाद में इसके ऊपर थोड़ी लंबी बहस चली, जिसमें ये डिसाइड किया गया कि एक नया प्रोजेक्ट लाया जाएगा और उसका नाम jenkins रखेंगे, और उसका इनिशियल रिलीज़ हुआ था सेकेंड फेब 2011 को। उसके थोड़े ही समय बाद 2011 में ही कोसुके कावागुची को O'Reilly open project source award भी मिला उनके इसी काम के लिए। अप्रैल 20, 2016 को सेकेंड वर्जन रिलीज हुआ, जिसमें पाइपलाइन प्लगइन का इंटीग्रेशन किया गया बाय डिफ़ॉल्ट। तो पाइपलाइन प्लगइन से इनका जो प्रोजेक्ट था वो काफ़ी आगे बढ़ने लगा, क्योंकि पाइपलाइन जब हम आगे डिस्कस करेंगे उसमें हम बताएंगे कि इसका यूज़ कैसे होता है और ये कितना हेल्पफुल है हम सबके लिए जो सी आई सी डी में काम करना चाहते हैं अपने प्रोजेक्ट्स के लिए। उसमें डी एस एल का इस्तेमाल होता था, डोमेन स्पेसिफिक लैंग्वेज, जो कि अपाची ग्रूवी पर बेस्ड थी। तो हम इसके बारे में भी स्पेसिफिकली डिस्कस करेंगे अपने इस कोर्स में आगे। jenkins को, jenkins ने Hudson को फरवरी 8, 2017 में एक्लिप्स में रिप्लेस कर दिया था। तो चलिए अब बात करते हैं Features के बारे में। तो ये छह Features जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, इनमें से फर्स्ट है continuous integration and continuous delivery. Continuous integration क्या होता है और कंटिन्यूस डिलीवरी क्या होता है, ये हम आगे भी पढ़ेंगे, पर अभी आप इतना समझ सकते हैं कि आपका कोड जो कोई भी डेवलपर रोज़ लिखता है वो चेक इन करता है किसी भी एस सी एम में, तो उसको हम कंटिन्यूसली इंटीग्रेट कैसे कर सकते हैं और कंटिन्यूसली डिलीवर कैसे कर सकते हैं एक अच्छे प्रोडक्ट के रूप में। ईजी इंस्टॉलेशन। ईजी इंस्टॉलेशन का मतलब है कि जब भी आप इसे इंस्टॉल करना चाहते हैं इररेस्पेक्टिव ऑफ योर ओएस, ये बहुत ईजीली इंस्टॉल हो जाता है। लिनक्स में देर आर फ्यू कमांड्स जिसके थ्रू ये हो जाता है, और अगर आप इसे विंडोज़ में करना चाहते हैं तो उसके लिए एग्जीक्यूटेबल फाइल आती है, डबल क्लिक कीजिए और धीरे धीरे सारा इंस्टॉल हो जाता है बहुत ही ईजीली। प्लगइन्स। प्लगइन्स के लिए हम ये कह सकते हैं कि ये ऐसा फीचर है जिसके थ्रू jenkins बहुत फेमस हुआ, क्योंकि ओपन सोर्स कम्युनिटी है और बहुत लोगों ने इसको अपने आ, सराहा है इस चीज़ को, और with hundreds of plugins in the update center Jenkins integrate with practically every tool. आजकल क्या है कि devops वर्ल्ड में या एस आर ई वर्ल्ड में बहुत सारे टूल्स हैं जिनको हम प्लगइन्स के थ्रू jenkins से इंटीग्रेट कर सकते हैं। Extensible. Jenkins can be extended via its plugin architecture, providing nearly infinite possibilities for what Jenkins can do. ये इतना एक्सटेंसिबल है कि जो उसकी प्लगइन प्लगइन का जो आर्किटेक्चर है, कोई भी इसे किसी भी चीज़ के साथ इंटीग्रेट कर सकता है, and that's why it is written कि इसकी इन्फिनिट पॉसिबिलिटीज़ हैं।
ईजी कॉन्फ़िगरेशन। ईजी कॉन्फ़िगरेशन का मतलब है कि jenkins में जब भी आप इसका यूआई देखेंगे आगे, अब हम आगे चल के इसे इंस्टॉल करेंगे तब आप इसका यूआई देखेंगे, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जो बहुत ही अच्छे तरीके से कॉन्फ़िगरेबल है। आपको लगेगा कि ये बहुत आसानी से सीखा जा सकता है ये टूल। इसका जो वेब इंटरफेस है वो लाइक ये कहना चाह रहे हैं कि includes on the fly error checks and built in help. उसकी बिल्ट इन हेल्प इतनी अच्छी है कि आप उसमें से एरर जो भी आ रहे हैं, जो भी आपका कॉन्सोल लॉग में एरर आएगा, उसमें आप देख के उसे बहुत ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट फीचर है इसका distributed. Jenkins can easily distribute work across multiple machines. तो एक चीज़ होती है जिसे हम कहते हैं मास्टर स्लेव आर्किटेक्चर, वो कैसे क्रिएट करते हैं ये हम आगे भी पढ़ेंगे। तो इसी मास्टर स्लेव आर्किटेक्चर के थ्रू हम लोड को कम कर सकते हैं और ये हेल्प करता है हमें बिल्ड, टेस्ट और deployment across multiple platforms faster. तो हम तेज़ी से किसी भी सॉफ्टवेयर को मार्केट में पहुंचा सकते हैं। तो गाइस आज हमने पढ़ा इसका Introduction, Jenkins का क्या होता है, उसकी History और उसके features. Thanks guys and I will see you in the next video.